अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि all tribal student union of Manipur ने मैत्री समुदाय को राज्य की अनुसूचित जनजातियों की सूची में शामिल करने की मांग का विरोध करने के लिए एकजुटता मार्च निकाला और जिसमें आप देखते हैं कि हिंसा हुई और मणिपुर जला और यहाँ आप देखिए कि कर्फ्यू लगाया गया और आपने देखा होगा कि लोगों को, दंगाइयों को देखते ही गोली मारने की छूट भी दी गई थी, ऑर्डर भी दिए गए थे। तो ये पूरा मामला क्या है, क्यों इसका विरोध किया जा रहा है और मैत्री समुदाय क्यों अनुसूचित जनजाति समुदाय में शामिल होना चाह रही है, और भी महत्वपूर्ण पॉइंट है इससे जुड़े हुए, उन सब के बारे में हम लोग बात कर लेंगे। और इस तरह के टॉपिक से आप देखेंगे कि हमेशा आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो या फिर आप लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। और आप देख लीजिए एक बार मणिपुर को, देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये मणिपुर आप लोगों को देखने को मिलेगा। क्या? मणिपुर। इसकी राजधानी अगर आप लोगों को देखने को मिले तो आप देखेंगे कि इम्फाल इसकी राजधानी है। इसकी सीमा नागालैंड, मिजोरम, असम तीन राज्यों से लगती है। इसकी सीमा कितने? तीन राज्यों से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी म्यांमार से लगती है। किससे लगती है? म्यांमार से। और इसे आप देखते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था 1956 में और इसे राज्य का दर्जा मिला था 1972 में। यहाँ अभी वर्तमान में राज्यपाल अनुसुईया उइके हैं और मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं और आपका 22,327 वर्ग किलोमीटर में आपका मणिपुर फैला हुआ है। ये भी आप लोगों को याद रखना है। क्या करना है? याद रखना है। और आप देखेंगे कि यह मार्च जो अभी निकाला गया था उच्च मणिपुर उच्च न्यायालय के एक आदेश के बाद हिंसक झड़पों में बदल गया था और जिसमें राज्य को गैर आदिवासी मैत्री समुदाय को एससी एसटी का एसटी का दर्जा देने की 10 वर्ष पुरानी सिफारिश को आगे बढ़ाने का निर्देश दिया गया था। किसे? किसने दिया था? मणिपुर उच्च न्यायालय ने। उसी को लेकर यह विरोध हो रहा था। अब आप लोग स्वाभाविक सी बात है, आप जानते हैं कि जहां आप देखिए कोई अनुसूचित जनजाति में शामिल होना चाह रहा होगा और वहां पहले से जो अनुसूचित जनजाति के लोग होंगे उन्हें डर रहेगा कि हमारे समुदाय में आएंगे, हमारी जाति में आएंगे और आप देखेंगे हमारे अधिकारों, हमारे जो हमें फायदा मिलते हैं, जो हमें संविधान कुछ अधिकार देता है, उसमें भी हस्तक्षेप होगा, उसमें भी बंटवारा होगा और इस तरह की आप देखते हैं कि बातें उठने लगती हैं और विरोध होने लगता है। हमारे देश में कई जगह आप लोग देखते हैं कि विरोध होता रहता है इस तरह का।
और आप देखेंगे इसमें कि Meitei समुदाय को एसटी दर्जा क्यों चा, चाहता है। ये आप लोगों के दिमाग में स्वाभाविक सी बात आएगा कि Meitei समुदाय क्यों चाहता है एसटी का दर्जा, अनुसूचित जनजाति का दर्जा। मणिपुर की अनुसूचित जनजाति मांग समिति के नेतृत्व में Meitei समुदाय वर्ष 2012 से एसटी स्थिति की मांग कर रहा है, अनुसूचित जनजाति में शामिल होने की मांग कर रहा है। उन्हें अपनी संस्कृति, भाषा और पहचान को संरक्षित करने हेतु संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए कह रहा है कि अगर हम देखिए किसमें अनुसूचित जनजाति में शामिल हो जाएंगे तो हमें अपनी संस्कृति, भाषा, पहचान को संरक्षित करने के जो संवैधानिक प्रावधान मिले हुए हैं, संवैधानिक सुरक्षा मिली हुई है अनुसूचित जनजातियों के लिए, वो मुझे भी मिल जाएगी। Meitei Meitei का तर्क है कि उन्नीस सौ उनचास में मणिपुर के भारत में विलय विलय से पहले उन्हें एक जनजाति के रूप में मान्यता दी गई थी, लेकिन भारत में विलय होने के बाद उनकी समा उनकी पहचान समाप्त हो गई है। अनुसूचित जनजाति की सूची से बाहर रहने के परिणाम स्वरूप Meitei समुदाय Meitei समुदाय बिना किसी संवैधानिक संरक्षण के स्वयं को हाशिए पर महसूस करता है। और S T D S T D C M के अनुसार, यानी कि अनुसूचित जनजाति मांग समिति के अनुसार Meitei Meitei धीरे धीरे अपने पुश्तैनी जमीन पर ही हाशिए पर गया है। और उनकी जनसंख्या जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में मणिपुर की कुल जनसंख्या का उनसठ प्रतिशत थी, जो आप देखेंगे 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार घटकर ये चवालीस परसेंट रह गई, यानी कि इनकी जनसंख्या में कमी देखी जा रही है। और देखिए जनगणना की बात हुई तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के समय में आपकी जनगणना शुरू हुई थी और नियमित जनगणना आपकी लॉर्ड रिपन के समय में अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। आप देखते हैं कि 10 साल में एक बार होती है ना, तो उसी की बात हो रही है। इनका मानना है कि एसटी का दर्जा देने से उनके उनके उनकी पैतृक भूमि, परंपरा, संस्कृति और भाषा को संरक्षित करने में मदद मिलेगी और बाहरी लोगों से उनकी रक्षा होगी। ये Meitei समुदाय की मांगे हैं, दलीलें हैं अनुसूचित जनजाति में शामिल होने को लेकर। अब आप देखिए एसटी सूची में शामिल करने की प्रक्रिया क्या है, और आप देखते हैं कि बहुत सारे लाभ भी मिलते हैं अनुसूचित जनजाति में शामिल होने के, आरक्षण का देख लीजिए, और भी तमाम लाभ मिलते रहते हैं। एसटी की सूची में एक समुदाय को शामिल करने की प्रक्रिया वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में स्थापित तौर तरीकों के एक सेट का अनुसरण करती है और संबंधित राज्य या केंद्र शासित प्रदेश सरकार को समावेशन के प्रस्ताव को शुरू करना चाहिए। तो तब केंद्रीय जनजाति मामलों में मंत्रालय और भारत में भारत के रजिस्ट्रार जनरल के कार्यालय में जाता है। यदि O R G I O R G I यानी कि भारत के रजिस्ट्रार जनरल समावेशन को मंजूरी देता है तो प्रस्ताव राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग को भेजा जाता है।
और यदि वे सहमत होते हैं तो प्रस्ताव आप देखिए संविधान के अनुस-, संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 में संशोधन के लिए कैबिनेट को भेजा जाता है। फिर आप देखिए सितंबर 2022 में सरकार ने अनुसूचित जनजातियों की सूची में कुछ समुदायों को शामिल करने की मंजूरी भी दी है। इसमें आप देखेंगे छत्तीसगढ़ की विझे बिंझे हो गई, तमिलनाडु में नार, नारी कोराव नारी को रावण एंड कुरी विक्कारन हो गई, और कर्नाटक में आप देखिए विट्टा कुरुवा हो गई, हिमाचल में हत्ती हो गई, ये अनुसूचित जनजाति में शामिल किए गए हैं। और उत्तर प्रदेश में गोंड समुदाय हो गया, तो ये आप लोग याद रखिएगा 2022 में ही ये शामिल हुई है। मणिपुर में अन्य जनजातीय समूह मैत्री की मांग का विरोध क्यों कर रहे हैं, ये भी आप लोगों के पास पॉइंट होनी चाहिए। मैतेई पहले से ही बहुमत में है और इसका एक कारण है कि जनसंख्या और राजनीतिक प्रतिनिधित्व के मामले में मैतेई समुदाय पहले से ही प्रभावी है, और क्योंकि अधिकांश विधानसभा क्षेत्र घाटी में है जहां मैतेई रहते हैं सबसे ज्यादा, और अनुसूचित जनजाति समुदाय को डर है कि मैतेई लोगों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा, दर्जा देने से उन्हें नौकरी के अवसर अनुसूचित जनजातियों के लिए अन्य सकारात्मक कार्यों से हाथ धोना पड़ेगा। ये डर इनका यहाँ पहले से जो अनुसूचित जनजातियां हैं उनका है। मैतेई संस्कृति की मान्यता क्या है, ये आप देखिए मैतेई भाषा पहले से ही संविधान की 8वीं अनुसूची में शामिल है और मैतेई समुदाय के कुछ वर्गों को पहले से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति यानी कि एससी या पिछड़ा वर्ग ओबीसी के तहत वर्गीकृत किया गया है, जो उन्हें कुछ अवसरों तक पहुंच भी प्रदान करता है। अधिक राजनीतिक प्रभाव की बात करें तो वे यह भी सोचते हैं कि अनुसूचित जनजाति दर्जे की मांग घाटी क्षेत्र के प्रमुख मैतेई समुदाय हित्तू, कुकी एवं नागा जैसे अन्य आदिवासी समूहों की राजनीतिक मांगों से ध्यान हटाकर राज्य के पहाड़ी क्षेत्रों पर राजनीतिक प्रभाव और नियंत्रण हासिल करने का एक तरीका भी है। कुकी एक जातीय समूह है जिसमें मूल रूप से मणिपुर, मिजोरम, असम जैसे पूर्वोत्तर राज्यों में रहने वाले कई जनजातीय शामिल हैं। बर्मा, अब म्यांमार के कुछ हिस्से और सिलहट जिला बांग्लादेश के चटगांव पहाड़ी इलाके में भी आपको कुकी जाति देखने को मिलेगी। और इन क्षेत्रों में व्यापार और सांस्कृतिक गतिविधियों को नियंत्रित करने के प्रयास में कुकी एवं नागाओं के ने अक्सर हिंसक गतिरोध में भाग लिया है और जिसमें गांवों को आग लगा दी गई, नागरिकों को मार दिया गया, साथ ही ऐसी अन्य घटनाएं भी हुई। जनजातीय समूहों का निष्कासन, ये अगस्त 2022 में रा, से राज्य सरकार की चेतावनी में कहा गया कि चू-, चूराचंदपुर खौपुम संरक्षित वन क्षेत्र के 38 गांव अवैध बस्तियां हैं और इनमें रहने वाले अतिक्रमण, अतिक्रमणकारी हैं जो अशांति के अन्य कारणों में से एक हैं। और इसके बाद आप देखेंगे कि क्या देखेंगे, इसके बाद सरकार ने एक बेदखली अभियान शुरू किया जिसके परिणाम स्वरूप झड़पें भी हुई थी। कुकी समुदाय ने दावा किया कि सर्वेक्षण और निष्कासन अनुच्छेद 371 सी का उल्लंघन है, जो मणिपुर के आदिवासी बहुल पहाड़ी क्षेत्रों को प्रशासनिक स्वायत्तता देता है। कौन? अनुच्छेद 371 सी।
अब आप देखिए मणिपुर की जातीय संरचना देख लीजिए तो Meitei मणिपुर में सबसे बड़ा समुदाय है, Meitei समुदाय सबसे बड़ा समुदाय है। वहां चौंतीस मान्यता प्राप्त जनजातियां हैं, जिनमें प्रमुख रूप से एनी कुकी ट्राइब्स और एनी नागा ट्राइब्स के रूप में वर्गीकृत किया गया है। Meitei और Meitei पंगल जो राज्य की आबादी का लगभग चौसठ दशमलव छह प्रतिशत है, मुख्य रूप से इम्फाल घाटी में रहते हैं, जो मणिपुर के भूभाग के लगभग दस परसेंट हिस्से पर पाए जाते हैं। राज्य के शेष नब्बे परसेंट भौगोलिक क्षेत्र में घाटी के आसपास की पहाड़ियां शामिल हैं, जो चिन्हित जनजातियों का आवास है। ये जनजातियां राज्य की आबादी का लगभग पैंतीस दशमलव चार परसेंट है। अधिकांश Meitei हिंदू हैं, अधिकांश Meitei समुदाय हिंदू है। इसके बाद आप देखिए मुस्लिम आठ परसेंट हैं और तैंतीस मान्यता प्राप्त जनजातियां हैं। बड़े पैमाने पर ईसाइयों को अन्य नागा जनजाति और अन्य कुकी जनजाति में वर्गीकृत किया गया है। यहाँ नागालैंड के दीमापुर जिले के साथ मणिपुर को दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में आईएलपी प्रणाली के दायरे में लाया गया और आईएलपी एक विशेष परमिट है जो देश के अन्य क्षेत्रों से बाहरी लोगों द्वारा अधिसूचित राज्य में प्रवेश करने के लिए अनिवार्य रूप से आवश्यक होता है। और Meitei समुदाय से संबंधित प्रमुख बिंदु देखें तो Meitei लोगों को मणिपुरी लोग भी कहा जाता है, यह भी याद रखिएगा, Meitei लोगों को मणिपुरी लोग, लोग भी कहा जाता है। और उनकी प्राथमिक भाषा Meitei है, Meitei है और जिससे मणिपुरी भी कहा जाता है और मणिपुर की एकमात्र आधिकारिक भाषा भी है। और वे मुख्य रूप से इम्फाल घाटी में बसे हुए हैं। हालांकि एक बड़ी आबादी अन्य भारतीय राज्यों जैसे असम, त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय और मिजोरम में भी निवास करती है। म्यांमार, बांग्लादेश के पड़ोसी देशों में भी पर्याप्त Meitei निवास करते हैं। Meitei लोग गोत्रों में विभाजित हैं, एक ही गोत्र के सदस्य आपस में विवाह नहीं करते हैं इनमें, तो ये भी देखने को मिलेगा। मणिपुर आपको बता चुका हूं, ये मणिपुर आपको देखने को मिलेगा। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर के तहत विशेष प्रावधान किन्हें किन्हें मिले हुए हैं ये भी देख लीजिए, इससे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर पूर्वोत्तर के छह राज्यों त्रिपुरा और मेघालय को छोड़कर सहित ग्यारह राज्यों के लिए विशेष प्रावधान करता है। इसमें अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे कुछ हटाए गए अनुच्छेद सहित संविधान के भाग आप देखेंगे ये भाग इक्कीस में, किसमें, भाग इक्कीस में है और जिसका शीर्षक अस्थायी संक्रमणकालीन विशेष प्रावधान है, भाग इक्कीस में। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर जम्मू और कश्मीर राज्य के संबंध में अस्थायी प्रावधान से संबंधित है। और यहाँ आप देखते हैं कि तीन सौ सत्तर हटने के बाद पूरी तरह से तीन सौ सत्तर नहीं हटा, ये आप याद रखिएगा। जो विशेष प्रावधान मिले हुए थे, विशेष आप देखते हैं कि व्यवस्था थी जम्मू कश्मीर में, उसे हटाया गया। और आपने देखा होगा कि जम्मू कश्मीर से ये हटने के बाद जम्मू कश्मीर लद्दाख दो हिस्सों में बांट दिया गया था इसे। और आप देखते हैं कि दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। बस आप देखें जम्मू कश्मीर में दिल्ली की तरह विधानसभा भी देखने को मिलेगा।
अनुच्छेद 371 और अनुच्छेद 371 ए से 371 जे दूसरे राज्यों या राज्यों के संबंध में विशेष प्रावधानों को परिभाषित करते हैं। अनुच्छेद 371 आई गोवा से संबंधित है, लेकिन इसमें ऐसा कोई प्रावधान शामिल नहीं है जिससे विशेष माना जा सके। लेकिन याद रखिए 371 आई किससे संबंधित है? गोवा से संबंधित है। डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है आपसे, ऑब्जेक्ट में भी पूछ लेता है। ये अब आप देख लीजिए अनुच्छेद 371 ये महाराष्ट्र गुजरात से संबंधित है। राज्य के पास विदर्भ, मराठा, मराठवाड़ा और शेष महाराष्ट्र तथा गुजरात में सौराष्ट्र और कच्छ के लिए अलग विकास बोर्ड स्थापित करने की विशेष जिम्मेदारी देता है। कौन? अनुच्छेद 371 महाराष्ट्र और गुजरात को। अनुच्छेद 371 ए तेरहवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ की बात है। ये नागालैंड को क्या विशेष प्रावधान देता है? नागा धर्म या सामाजिक प्रथाओं, नागा, नागा प्रथागत कानून एवं प्रक्रिया, नागा प्रथागत कानून के अनुसार दीवानी और आपराधिक न्यायिक प्रशासन के निर्णयों के मामले में संसद कानून नहीं बना सकती है। ये कौन सा अनुच्छेद करता है? 371 ए कहता है नागालैंड के संदर्भ में। अनुच्छेद 371 बी ये बाईसवें संविधान संशोधन द्वारा आप देखेंगे उन्नीस सौ उनहत्तर में जोड़ा गया। ये असम के लिए कहता है। क्या कहता है असम के लिए? इसके अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति राज्य विधानसभा के जनजातीय क्षेत्रों से चुने गए सदस्यों से या ऐसे सदस्यों से जिन्हें वह उचित समझा समझता है एक समिति का गठन कर सकता है। फिर अनुच्छेद 371 सी क्या कहता है? ये सत्ताईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर की बात है। ये मणिपुर के लिए कहता है। मणिपुर के लिए विशेष प्रावधान की क्या कहता है? राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि यदि वह चाहे तो राज्य के पहाड़ी क्षेत्रों से मणिपुर विधानसभा के लिए चुने गए सदस्यों में से एक समिति का गठन कर सकता है और इस समिति का गठ-, का उचित संचालन सुनिश्चित करने के लिए राज्यपाल को विशेष उत्तरदायित्व सौंप सकता है। ये 371 सी में कहा गया। फिर आप देखते हैं अनुच्छेद 371 डी, ये बत्तीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1973 और आंध्र प्रदेश के पुनर्गठन अधिनियम 2014 द्वारा प्रतिस्थापित है। ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की बात करता है। इनके लिए क्या विशेष बातें करता है? राष्ट्रपति को राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में निवास करने वाले लोगों के लिए शिक्षा और रोजगार के अवसर, समान अवसर सुनिश्चित करने होंगे। राष्ट्रपति को राज्य सरकार के सहयोग की आवश्यकता होती है जिसमें, जिससे राष्ट्र के अब विभिन्न भागों में स्थानीय कैडर के लिए लोक सेवाओं को संगठित किया जा सके और किसी भी स्थानीय कैडर में आवश्यकता अनुसार सीधे भर्ती की जा सके और किसी भी शैक्षणिक संस्थान में राज्य के किसी भाग के छात्रों को प्रवेश में वरीयता दी जाएगी। यह निर्धारित करने की शक्ति भी राष्ट्रपति के पास है। राष्ट्रपति राज्य में सिविल सेवा के पदों पर कार्यरत अधिकारियों की शिकायतों और विवादों के निपटान हेतु विशेष प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना कर सकता है और यह अधिकरण लोक सेवाओं में भर्ती, आवंटन, पदोन्नति आदि से संबंधित शिकायतों और विवादों की सुनवाई करेगा।
अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ई संसद को आंध्र प्रदेश राज्य में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना करने का अधिकार देता है, लेकिन वास्तव में यह संविधान के इस भाग में अन्य उपबंधों के अर्थ में एक विशेष उपबंध नहीं है। फिर आप देखेंगे कि आपका अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर एफ आता है, छत्तीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचहत्तर, ये सिक्किम के लिए है। क्या कहता है? ये कहता है कि सिक्किम विधानसभा के सदस्य लोकसभा में सिक्किम के प्रतिनिधियों का चयन करेंगे। सिक्किम की जनसंख्या के विभिन्न अनुभागों के अधिकार और हितों की रक्षा के लिए संसद को यह अधिकार दिया गया है कि सिक्किम विधानसभा में कुछ सीटें इन्हें अनुर सीटों में अनुभागों से आने वाले व्यक्तियों द्वारा भरी जाएं, ऐसा प्रावधान कर सक कर सकते हैं, एक तरह से कर सकें, ठीक है। और इसमें आप देखिए कुछ और बातें की गई। राज्य के राज्यपाल राज्य के राज्यपाल का विशेष दायित्व है कि वह सिक्किम में शांति स्थापित करने की व्यवस्था करे और राज्य की जनसंख्या के समान सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए संसाधनों और अवसरों का उचित आवंटन सुनिश्चित करे। पूर्व के सभी कानूनों जिनके जिनमें आप देखें जिनसे सिक्किम का गठन हुआ जो जारी रहेंगे और किसी भी अदालत में किसी भी रूपांतरण या संशोधन के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे, ये कहा गया है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर जी ये तिरपनवा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की बात है, मिजोरम मिजोरम के लिए है प्रावधान। इस प्रावधान के अनुसार संसद मिजो मिजो प्रथागत कानून और प्रक्रिया धार्मिक और सामाजिक न्याय के कानून मिजो प्रथागत कानून के अनुसार दीवानगी और आपराधिक न्यायिक प्रशासन के निर्णयों के मामलों में भूमि के स्वामित्व एवं हस्तांतरण संबंधी मुद्दों पर कानूनी कानून नहीं बना सकती है जब तक कि राज्य विधानसभा ऐसा करने हेतु प्रस्ताव ना दे। फिर आप देखते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर एच पचपनवीं संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की बात है। ये अरुणाचल प्रदेश के लिए क्या कहता है? अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल पर राज्य में कानून एवं व्यवस्था सुनिश्चित करने का विशेष दायित्व देता है। अपने इस दायित्व का निर्वहन करने में राज्यपाल राज्य मंत्री परिषद से परामर्श कर व्यक्तिगत निर्णय ले सकता है और उसका निर्णय ही अंतिम निर्णय माना जाएगा और इसके प्रति वह जवाबदेह भी नहीं होगा। क्या जवाबदेह भी नहीं होगा। फिर आप देखते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर जे ये अंठानवे संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार बारह की बात है। कर्नाटक, क्या इसका कर्नाटक के बारे में कहा गया है। हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र हेतु पृथक विकास बोर्ड की स्थापना करने का प्रावधान है, जिसकी कार्यप्रणाली से संबंधित रिपोर्ट प्रतिवर्ष राज्य विधानसभा के समक्ष प्रस्तुत की जाएगी। और आप देखेंगे कि उक्त क्षेत्रों में विकासात्मक व्यय हेतु समान मात्रा में धन आवंटित किया जाएगा और सरकारी नौकरियों एवं शिक्षा में ऐसे इस क्षेत्र के लोगों को समान अवसर और सुविधाएं प्रदान की जाएगी। और हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र में आप देखेंगे कि नौकरियों, किसमें नौकरियों और शैक्षणिक शैक्षिक एवं व्यावसायिक प्रशिक्षण संस्थान प्रशिक्षण संस्थानों तथा राज्य सरकार के संगठनों में संबंधित व्यक्तियों के लिए जो जन्म या मूल निवास के संदर्भ में उस क्षेत्र से ताल्लुक रखते हैं, अनुपातिक आधार पर सीटें आरक्षित करने हेतु एक आदेश दिया जा सकता है। ये कर्नाटक के लिए कहता है तीन सौ इकहत्तर जे, ये आप लोगों को याद रखना है। मैत्री समुदाय आप देखिए मणिपुर के बारे में जान चुके हैं और तीन सौ इकहत्तर के तहत जो विशेष आप देखते हैं कुछ बातें कही गई उन्हें भी आप लोग जान चुके हैं। और मुझे लगता है कि अब अगर इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप लोग जरूर आप देखेंगे इसका आंसर आप लोग दे पाएंगे। अब आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग जरूर भेज सकते हैं।